Baloch मुज़ाहमती राहशून सरदार खैर बख्श मरी की बरसी पर एन डी पी की न्यू कहान तक रैली। समंदरी तूफान आए पर जोआए और माड़ा साहिल से नौ सौ नब्बे किलोमीटर दूर जुनूब मशरिक पहुंच गया। बाप बिखरना शुरू, तीन रुकन असम्बली समेत मुतअद्दिद रहनुमा घोंसला छोड़कर उड़ गए। आज जून की दस तारीख है, दिन हफ्ता और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के दस बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशप अहवाल के साथ मैं हूँ Maqbool Nasir. शपवश बात। नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी के ज़ेर एहतमाम Baloch मुज़ाहमती राहशून सरदार खैर बख्श मरी की बरसी पर क्वेटा शहर से न्यू काहान तक मोटरसाइकिल और गाड़ियों की रैली निकाल कर राजी राहशून की आखिरी आरामगाह पर हाज़िरी देकर फातिहा खानी की गई और उनकी दर से जद्दोजहद के मुताबिक Baloch कौमी हुकूक के लिए जद्दोजहद को तसलसल से जारी रखने का आज़म किया गया। रैली में सैकड़ों अफराद शरीक थे। समंदरी तूफ़ान आए पर जोआए और माड़ा साहिल से नौ सौ नब्बे किलोमीटर जुनूब मशरिक में मौजूद है। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक मशरिक वस्ता के बहीर अरब में आने वाला शदीद समंदरी तूफ़ान आए पर जोआए अपनी शिद्दत बरकरार रखे हुए है और कराची से नौ सौ दस किलोमीटर, टटा से आठ सौ नब्बे किलोमीटर जुनूब में और ओरमाड़ा साहिल से नौ सौ नब्बे किलोमीटर जुनूब मशरिक में मौजूद है। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने सूबाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और दीगर मुतल्लिका अदारों को हाई अलर्ट जारी किया है ताकि किसी भी मुमकिन सूरत हाल से बर वक्त निपटा जा सके। महकमा मौसमियात की पेशन गोई है कि यह समंदरी तूफ़ान शिमाल मगरिब की जानिब से एक सौ बीस से एक सौ तीस किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार के साथ आगे बढ़ रहा है। इस सूरत हाल से समंदर के दर्जा हरारत में इजाफा और हवा के कम दबाव के बायस तूफ़ान की शिद्दत में मज़ीद इजाफे का ख़दशा है। ताहम तूफ़ान के रुख के बारे में हतमी पेशन गोई ये गैर यकीनी है, लेकिन बाज़ मिसालें तजवीज़ करती हैं कि ये तूफ़ान मकरान शिमाली ओमान के साहिल से टकरा सकता है, जबकि दीगर मॉडल्स ये भी निशानदेही कर रहे हैं कि ये तूफ़ान भारतीय रियासत गुजरात सिंध के साहिल से टकरा सकता है। ये भी पेशन गोई है कि अठारह से चौबीस घंटों के अरसे में ये सिस्टम शिमाल और शिमाल मशरिक की जानिब बढ़ने से कबल शिमाल और शिमाल मगरब की जानिब बढ़ सकता है। दूसरी जानिब director general provincial disaster management authority Jahanzeb Khan ने बताया है कि समंदरी तूफ़ान आए पर जो रुख तब्दील करके शिमाल और शिमाल मशरिक की जानिब बढ़ रहा है, जिसके बायस तूफ़ान के मकरान के साहिल की तरफ बढ़ने के इम्कानात ज़्यादा हो रहे हैं। D G P D M A ने बताया है कि पी डी एम ए तमाम तर सूरत हाल का बाकायदा जायज़ा ले रही है। पी डी एम ए मुतल्लिका अजला के डिप्टी कमिश्नर से मुकम्मल राब्ते में है। मकरान के साहिल पर दफ़ा एक सौ चवालीस के नाफिज के लिए डिप्टी कमिश्नर को मुरासला अरसाल कर दिया गया है। जहाज़ेब खान ने बताया है कि नागहानी सूरत हाल से निमटने के लिए रेस्क्यू टीमें तीन सौ ख़ानदानों के लिए food food item Gwadar, non food item Gwadar भिजवाए जा रहे हैं, जबकि ला इन्फोर्समेंट अदारों और इंतज़ामिया से मुकम्मल राब्ते हैं। दो रेस्क्यू बोट्स Gwadar ज़िले इंतज़ामिया के हवाले कर दी गई हैं। मस्तुंग में गोलियों से छलनी लाश बरामद, तुरबत में बम हमला। मस्तुंग कंड मैसूरी के करीब आमाज के पहाड़ी रास्ते पर पैंतीस साल नामालूम शख्स की गोलियों से छलनी लाश पुलिस ने बरामद करके अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक लाश दो रोज़ पुरानी है। पुलिस ज़राए के मुताबिक तुरबत के इलाके सेटेलाइट टाउन में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने यासिर बहराम रिंद नामी शख्स के घर पर दस्ती बम से हमला किया, जो बैरूनी दीवार पर गिरकर ज़ोरदार धमाके से फट गया। ताहम जानी नुकसान की इतला नहीं। बलूचिस्तान में दो हज़ार अठारह के आम इंतखाबात के चंद दिनों कबल बनने वाले बलूचिस्तान अवामी पार्टी बाप आहिस्ता आहिस्ता बिखरना शुरू हो गई। पाँच खून आशाम साल कबल बनने वाली बलूचिस्तान अवामी पार्टी इलेक्शन में बलूचिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी बनकर बरसर इख्तिदार लाई गई, लेकिन अब तीन साल के बाद पार्टी में ऐसी फूट पड़ी कि पार्टी के सदर जाम कमाल खान को अपनी ही जमायत के अरकान असम्बली के हाथों वज़ारत आला से हाथ धोने पड़े। अब तक पार्टी के तीन अरकान असम्बली समेत कई रहनुमा पार्टी घोंसला छोड़कर उड़ चुके हैं। बाप के तीन अराकीन असम्बली इलेक्शन से कबल ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अमानतन सौंप दिए गए, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का दावा है कि बलूचिस्तान का आइंदा वज़ीर आला जियाला होगा। दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक जहांगीर तरीन की नौमौलूद इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी क़यादत ने बलूचिस्तान में पी टी आई के अराकीन असम्बली से राब्तों का सिलसिला शुरू कर दिया है, जिनमें डिप्टी स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली बाबर मूसा खेल समेत अराकीन असम्बली नसीबुल्लाह मरी, सरदार याद यार मोहम्मद रिंद, मुबीन खिलजी, नियामतुल्लाह ज़हरी, उमर खान जमाली और मैडम फरीदा को अमानतन सुपर्द किए जाने का इम्कान है। सियासी मुबसरीन के मुताबिक किंग मेकर और इस्टेब्लिशमेंट बलूचिस्तान में तजुर्बात की नाकामियों को तारीख़ के दरिया में फेंक कर नए नारों के साथ मैदान में उतर चुके हैं। वफाकी बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में न्यू Gwadar इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए पाँच बिलियन रुपए मुख्तस। पाकिस्तान के नए वफाकी बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में न्यू Gwadar इंटरनेशनल एयरपोर्ट की कुल लागत में तकरीबन पाँच बिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। इसके साथ एन जी आई ए की कुल लागत पचपन अशारिया चार अरब से साठ अशारिया दो सौ आठ अरब रुपए की जाएगी। Gwadar प्रो के मुताबिक वज़ारत मनसूबाबंदी पहले ही दो जून को इस्लामाबाद में आला इख्तियाराती हुकूमती फ़ैसला साज़ अदारे सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग कमेटी के इजलास में पाँच अरब रुपए की मंजूरी दे चुकी है। हुकूमत ने असल में दो हज़ार दस में सात इशारिया पाँच बिलियन रुपए की लागत से मनसूबे की तामीर की मंजूरी दी थी। बाईस इशारिया पाँच बिलियन रुपए की पहली नज़रसानी की मंजूरी दो हज़ार पंद्रह में दी गई थी। दूसरी नज़रसानी शुदा पी सी वन के साथ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में इक्यावन इशारिया दो सौ अट्ठावन बिलियन रुपए की लागत से हुई। बारह अक्टूबर दो हज़ार बीस को पचपन इशारिया पाँच बिलियन रुपए को ग्रीन लाइट किया गया। Balochistan का दो हज़ार तेईस चौबीस का मजमूई बजट सात सौ अरब, खसारा एक सौ पचास अरब रुपए से ज़ायद होने का इम्कान। Balochistan के आइंदा माली साल का बजट सोलह जून को पेश किए जाने का इम्कान है। महकमा ख़जाना के ज़राए के मुताबिक माली साल दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट का हुजूम सात सौ अरब रुपए तक होने का इम्कान है। बजट में आमदनी का तखमीना पाँच सौ उनतीस अरब बत्तीस करोड़ रुपए है। ज़राए के मुताबिक आइंदा माली साल के बजट का खसारा एक सौ पचास अरब से ज़ायद होने का इम्कान है, जबकि तरक्याती बजट दो सौ अरब रुपए के लगभग हो सकता है। ज़राए का कहना है कि बजट में पाँच हज़ार से ज़ायद मुलाजमीन मुलाजमतें फराहम करने और सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में तीस फ़ीसद इजाफे की तजवीज़ शामिल है। आइंदा बजट में Balochistan के अपने वसाइल से आमदनी का तखमीना साठ अरब बत्तीस करोड़ रुपए है। एन एफ सी अवार्ड के तहत काबिल तकसीम हासिल और दीगर ज़राए से आमदन का तखमीना चार सौ तेरह अरब रुपए है। आइंदा माली साल के बजट में तालीम के लिए नब्बे अरब रुपए रखे जाने की तजवीज़ है, जबकि अमन अमान के लिए साठ अरब रुपए और सेहत के लिए पचास अरब रुपए रखे जाने की तजवीज़ है। आलमी और इलाकाई ख़बरें। न्यूयॉर्क में धुएँ के बादल मौसमियाती बहरान की अलामत हैं। अक़वाम मुत्तहिदा। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि कनाडा के जंगलात में लगने वाली आग से धुएँ का न्यूयॉर्क और अमरीका के दीगर शहरों तक फैलना मौसमियाती बहरान की अलामत है। आलमी ख़बरसां अदारे ने अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान स्टीफन दोजारिक के हवाले से बताया है कि कनाडा के जंगलात में लगने वाली आग का ताल्लुक मौसमियाती माहिरीन और साइंसदानों की दर्जा हरारत में इजाफे से मुतालिक वार्निंग से भी है। न्यूयॉर्क की फ़ज़ा में धुएँ के बादल और दुनिया के कई हिस्सों में ख़राब मौसम आबो हवा के बहरान की अलामत है। ये याद दिलाते हुए कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुटेरेस ने नामियाती ईंधन के इस्तेमाल को कम करने की ज़रूरत पर मुसलसल जोर दिया है। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि न्यूयॉर्क, जो कि आलमी दारुल हुकूमत की हैसियत रखता है, में इस तरह की सूरत हाल आलमी बरादरी को मुतहर्रिक करेगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह अंतोनियो गुटेरेस ने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किए गए अपने तस्वीरी पैगाम में लिखा है कि कनाडा में लगने वाली आग की वजह से हम न्यूयॉर्क में आलमी अदारे के हेडक्वार्टर में मौसमी तब्दीलियों के असरात महसूस कर रहे हैं। बेलारूस में कम फासला जौहरी हथियार नस्ब करेंगे सदर प्यूटन। रूस सात से आठ जुलाई के बाद बेलारूस में कम फासला जौहरी हथियारों की तनसीब शुरू करेगा। रूसी सदर व्लादिमीर प्यूटन ने अपने बेलारूसी मनसब अलेक्जेंडर लुकाशेंको को ये बात सोची में होने वाली एक मुलाकात में बताई। क्रेमलिन की तरफ से जारी बयान के मुताबिक प्यूटन का कहना था कि हर काम मनसूबाबंदी के मुताबिक हो रहा है, सब कुछ मुस्तहकम है। क़ब्ल अज़ीं दोनों शख्सियात ने रूस से ज़मीन पर नस्ब होने वाले कम फासला जौहरी मिसाइल नस्ब करने के हवाले से इत्तेफाक किया था।
वाज़ेह रहे कि सोवियत यूनियन टूटने के बाद ये पहला मौका होगा कि रूस अपने वॉर हेड्स मुल्क से बाहर नस्ब करेगा। सदर प्यूटिन का कहना था कि इस्कंदर नामी कम फासला बैलिस्टिक मिसाइल पहले ही बेलारूस के हवाले किए जा चुके हैं। इन मिसाइलों में न्यूक्लियर वॉर हेड ले जाने की सलाहियत है, जबकि ये 500 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकते हैं। शहरी हुकूक का एहतराम करने वाला जमहूरी पाकिस्तान हमारे मफादात के लिए अहम है, अंतोनी ब्लिंकन। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा अंतोनी ब्लिंकन ने साठ से ज़ायद अमरीकी कानून साज़ों की जानिब से पाकिस्तान में जमहूरियत और बुनियादी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए के हवाले से लिखे गए ख़त का जवाब दे दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि शहरी हुकूक का एहतराम करने वाला खुशहाल जमहूरी पाकिस्तान अमरीकी मफादात के लिए अहम है और अमरीकी महकमा ख़ारजा हुकूमत पाकिस्तान और दीगर स्टेक होल्डर से करीबी रवाबित रखता है। उन्होंने कहा है कि जमहूरी उसूलों और कानून की हुक्मरानी सबके लिए यकसां रखने की हिमायत करते हैं। अमरीका जल्द ख़त्म न होने वाले किसी तनाज़े में फ़रीक नहीं बनना चाहता। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा अंटोनी ब्लिंकन ने पाकिस्तानी हुक्मरानों से ताल्लुकात में तवाज़ुन, इंसानी हुकूक और जमहूरियत पर समझौता किए बगैर पाकिस्तानी हुक्मरानों से मुतवाज़िन खुशगवार ताल्लुकात पर जोर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के ख़त में पाकिस्तान में तमाम स्टेक होल्डर से राब्ते की अहमियत पर भी जोर दिया गया और रवाबित के साथ साथ आज़ादी इजहार राय, सियासी शमूलियत पर अहम ख़दशात भी उजागर किए गए। ख्याल रहे कि साठ से ज़ायद अमरीकी कानून साज़ों ने अंटोनी ब्लिंकन को सोलह मई को ख़त भेजा था, जिसमें पाकिस्तान में जमहूरियत और बुनियादी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया था। आप यूट्यूब पर UrduNewsBulletin शब दस बजे और फेसबुक पर साढ़े दस बजे मुलाहिज़ा कर सकते हैं। ये थे अब तक की अहम ख़बरें। मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए हमारी वेबसाइट और यूट्यूब चैनल विज़िट करें। इस बुलेटिन के एडिटर थे कंबर मालिक Baloch और तकनीकी एडिटर थे उमर करीम Baloch. मुझे बलूचिस्तान अफेयर्स की टीम के साथ इजाज़त दीजिए। शब बात।